Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप Mirae Asset को यूज़ करते हैं एम स्टॉक को और आप स्टॉप लॉस और टारगेट लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे वो हम आपको बताएंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Mirae Asset में अभी तक आपने अपना अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियो देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, डीमैट अकाउंट ओपनिंग वीडियोस पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको Mirae Asset के ऊपर वीडियो मिलेगा, ये रहा। सिंपल आप ये वीडियो देख करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब सिंपल हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, then यहाँ पे हम लोग लॉगिन कर लेते हैं, I understand continue पे क्लिक करेंगे। अब देखिए हमें आ, किसी भी स्टॉक में अगर स्टॉप लॉस और टारगेट लगाना है, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे सोचते हैं कि हम लोग निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, तो ऑप्शन चेन पे क्लिक करते हैं और किसी स्ट्राइक प्राइस को सेलेक्ट करते हैं, लाइक ये स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है, तो हम लोग इसको वॉच लिस्ट में ऐड कर लिए, वॉच लिस्ट वन में, ठीक है। डन पे हमने क्लिक किया, ये आ चुका है। अब हम सिंपल अपनी वॉच लिस्ट पे जाते हैं और हम इसको देख लेते हैं, ठीक है। या फिर आप किसी शेयर को देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं। लाइक हम यहाँ पे टी सी एस का शेयर एग्जांपल ले लेते हैं, हम बाई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कितनी क्वांटिटी पे आपको बाई करना है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अब रही बात से सबसे मेन इंपॉर्टेंट रहता है कि हम लोग टारगेट मतलब एंट्री लेते टाइम टारगेट कैसे लगाएंगे, स्टॉप लॉस कैसे लगाएंगे। तो सो मोर पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लिमिट रहता है, ठीक है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और आपको स्टॉप लॉस की लिमिट कितनी रखना है, जैसे कि इसका प्राइस चल रहा है अभी चार हज़ार एक सौ तिरासी, तो हम सोच रहे हैं कि चार हज़ार पे इसका स्टॉप लॉस रहना चाहिए। स्टॉप लॉस मार्केट आप लोग मत करिएगा, स्टॉप लॉस की लिमिट लगाइएगा आप लोग, ठीक है। आफ्टर मार्केट आपको क्लिक करना है, ठीक है। आफ्टर मार्केट यहाँ पे डिस्क्लोज में आपको क्वांटिटी डाल लेना है कि कितना आपका आ, जो है वो एग्जिट होना चाहिए, ठीक है। तो आप जितनी क्वांटिटी एग्जिट करना चाहते हैं, आपका जब स्टॉप लॉस हिट होता है तो आपकी कितनी क्वांटिटी एग्जिट होना चाहिए वो आप लोग यहाँ पे क्वांटिटी को डाल लीजिएगा और आप उसको सिंपल जो है या फिर आई ओ एस सी करना है वो भी कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो डे में अगर करना है तो वो कर लीजिएगा। अगर आप इन्वेस्टमेंट के रूप में देख रहे हैं तो आप आई ओ सी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऐसा कुछ डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सो मोर पे क्लिक करना है, स्टॉप लॉस आप ऑर्डर आप लोग यहाँ पे डाल लीजिएगा, जैसे कि हमने डाल दिया, और बाय पे आपको क्लिक करना है, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे लग जाएगा। चार हज़ार में आने के बाद ऑटोमेटिक आपकी जो एंट्री रहेगी वो एग्जिट हो जाएगी। अब आता है मेन टारगेट का कि आप लोग टारगेट कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो टारगेट में आपको क्या करना है कि आपका ऑर्डर्स पे आप लोग जाएंगे, यहाँ पे पोजीशंस पे, सॉरी पोजीशन पे आप लोग जाएंगे तो यहाँ पे जब आपका पोजीशन चालू रहेगा, ठीक है, पोजीशन में ही आप लोग टारगेट लगाएंगे। टारगेट लगाने के लिए आपको सिंपल क्या करना रहेगा कि जैसे कि हमने इसको बाई पे क्लिक किया था ना, जैसे कि हमने उसको एग्जिट करना था, हम सेल पे क्लिक करते, एग्जिट पे क्लिक करते, और कितनी कितनी प्राइस पे आप लोग को एग्जिट करना है, लाइक आपको एट मार्केट प्राइस पे एग्जिट करना है या फिर आपको अपने प्राइस पे एग्जिट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि टारगेट हमारा रहेगा इसमें फॉर एग्जांपल चार हज़ार पाँच सौ रुपये का, तो हमने डाल दिया और हम सिंपल सेल ऑर्डर लगा देंगे, ठीक है, एग्जिट ऑर्डर लगा देंगे। तो चार हज़ार पाँच सौ पे जब जाएगा तो ऑटोमेटिक हमारा टारगेट हिट होगा, तो हमारा पोजीशन एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशन में जो है टारगेट और स्टॉप लॉस लगा लेंगे। टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।